वरकी हल चाल स्वागत है तड़ा आज दीस नई वीडियो ची दोस्तो बात चाहें इंडिया और इंगलेंड के वर्ल्ड वॉर की हो जा फिर हो इंडिया इंगलेंड क्रिकट की आप तो जानते ही होंगे इंगलेंड हमारा शुरू से दुश्मन रहा है तो बारत और इंगलें 2007 की और भारत और इंगलेंड के बीच ये मुकाबले में युवरा सिंग ने इंगलेंड की टीम की वहंकर वाली बैंड बजा दी थी और जिनको अभी भी नहीं समझाया कि ये फाइट में क्या हुआ था तो आईए समझाते हैं दोस्तो देखिए ये जंग युवरा जोर इं गेंदबाज पर निकालते हैं छे चक्के लगाकर आगे बढ़ने से पहले मा आपको बता दू इस वीडियो स्पॉंसर बाइमी जदी आपको युवरा सिंग के दुवाला लगाएगी एक ही ओवर में छे चक्के देखने आ हैं तो हमने उस पर आल्रेडी वीडियो बनाई अश्रेलिया से था और तब के समय में अश्रेलिया की गेंदबाजी बहुत ही डेंजरस होती थी लेकिन युवरा सिंग ने वो मैच में भी अश्रेलिया के गेंदबाजों की धजिया उडाकर रग दी थी और केवल 30 गेंदवों में 70 रनों की पारी केली थी दोस्तो यदि आपको भी लगता है कि इवरा सिंग जैसा खिलाडी हमें आने वाले समय में भी नहीं देखने को मिलेगा तो विड़ो को जुरूर से लाइक कीजिएगा और इसे दोरान विराड कोली अग्रेसिव होकर सेलिब्रेशन कर रहे थे और बेंट स्टोक्स को भी बहुत ही जादा फरस्ट्रेशन थी तो इसी बीच बेंट स्टोक्स कुछ विराड कोली को शब्द बोल देते हैं और ऐसे वक्त में विराड कोली ठहरे गरम दिमाग के तो वोई है जुल्दिस उंपायरों ने रोकने आ जाते हैं और विराड के साथ वहीं पर मामला सुझा देते हैं बेंट स्टॉक्स अपना बल ला ले पवेलियन के और चल देते हैं और हम आपको बता दे कि बेंट स्टॉक्स पर मैच पीस का फाइन भी लगा था और देखिए विराड कोली ने कुछ इस तरह से सेलिबरेशन किया था और आप ये वीडियो देखें यहाँ पर आप विराड कोली के लिप से रीड करकर कमेंट बॉक्स में ये जरूर से लिखी हैं कि वो क्या कह रहे हैं आपको क्या समझ आ रहा है कि वो क्या कह रहे हैं चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइट के उपर दोस्ते इंग्लैंड के हाथ में एक लोथी विकट होती है और जस्पित भूमरा के सामने होते हैं एंडरेसन और दूसरे बढ़ते हैं जो रूबूमरा एक ओवर डालने आते हैं और पहली वाल एंडरेसन को पाउंसर डालते हैं जो सीधा जा उनके हलमेट पर लगती है और उन्हें पूछा जाता है की हाल चालवा दिया तो वोलते हैं या या ओके ओके और वहीं जोस्पित भूमरा दूसरे तरफ अपील कर रहे होते हैं कि गेंद पहले गलब्स पर टकर आई थी और ये कैच किया गया है और ये बल्लेवाज आउट है मेरे खाते में एक विकेट आ रही है तो उमपायर जनाब चेक करते हैं जिसमें सीदी सीदी गेंद जाकर हेलमेट से टकराती है और भाया एंडरेसन के चितरे उड़ा देती है और थोड़ी ही देर के बाद एंडरेसन फिर से खड़े हो जाते हैं खेलने के लिए और तभी भूमरा दूसरी गेंद शोट बॉल डालते हैं ये गेंद उनके चेस्ट के नीचे जा लगती है, जनाब एंडरेसन खेलने तो आय थे, लेकिन उनका बल्ला चुवाई नहीं गेंद के साथ, और वो चोटील हो जाते है, और एंडरेसन अभी भी बेटिंग कर रहे होते हैं, और उनके चेरे पर साफ दिखाई दे रहा होता है कि उनके गेंद बहुत ही जोर से लगी थी, लेकिन तब भी बिजली के खंबे की तरह खड़े हैं, और जस्पित भूमरा की तीसर गेंद सीधा उनके चेस्ट में लग रही होती है, लेकिन वो तो बगवन का लाख लाख शुका रहा है, कि एंडरेसन के बल्ले का किनारा अला नहीं आता तो एंडरेसन को अपनी जान भी गवानी पड़ सकती थी, और अभी एंडरेसन सिंगल की तलाश में थे, और फिर वो चौती गेंद खेलने के लिए रेडी हो जाते हैं, और भूमरा की ये गेंद एंडरेसन के हाथों पर टकराती है, लेकिन ये चौती बू भूमरा भाई ने ओवर स्टेप कर दिया था, और एंडरेसन को एक एक्षरा गेंद केलनी पड़ी, और भूमरा फिर चौती गेंद डालते है, जो एंडरेसन हाला की खेल देते हैं, लेकिन फिल्टर के हाथों में, और उन्हें एक रन नहीं मिलता, और फिर भूमरा डालते पांचमी गेंद, जो हती है जड़ में यॉरकर, और ये बॉल पर भूमरा को विकट मिली गई थी, लेकिन बॉल खेलने के बाद विक्टो से चुक गई, अला कि ये गेंद विक्टो से भी टेकरा थी, तब भी बलवाज आउट नहीं माना चाता है, और भूमरा जनाब ने ये गेंद भी 9 बॉल डाल दी, और भूमरा फिर से 5 में गेंद डालते हैं, और एंडरेसन उसे जैसे तसे करके खेल लेते हैं, अभी वैसे तो भूमरा ने 7 गेंद डाल दी थी, लेकिन 9 बॉल के बज़ा से अभी एक बॉल पड़ी थी, और भूमरा 6 में गेंद डालते हैं कि अभी तो इसे जान लेवा बॉलिंग से पीछा शूटा था और अब एक गेंद और खेलो और जैसे तैसे करके बुमरा की ये गेंद भी वो खेल लेते हैं और आपको बता दे कि बुमरा को अभी तक कोई भी विकटिन मिली इस मैच में और हैरानी की बात तो ये है कि ये बॉल भी नो बॉल है जस पिस बुमरा विकट की तलाश में ज़्यादा एफट तो लगा रहे हैं लेकिन भाई मिस्टेक ओवर स्टेप कर जा रहे हैं और बुमरा की ये ओवर की आखरी गेंद जाने की 11 बॉल सटीक जड में योरकर होती है लेकिन एंडरेसन खेल लेते हैं और रन भी नहीं भागते है इस ओवर में बुमरा ने 11 गेंदे तो डाल दी लेकिन उने इस ओवर में विकट की तलाश थी वो तो मिली नहीं एंडरेसन फाल्तु में ही पिट गए खेर आगे बढ़ते हैं देखे जोनी बेस्ट्रो बेटिंग कर रहे होते हैं और हमारी भारतिय टीम विराट कोली की केप्टन सी के अंडर एकदम ताबर तोड सलेचिंग कर रही होती है और इसी बात पर जोनी बेस्ट्रो कुछ शब्द कहते हैं विराट कोली जोनी बेस्ट्रो की ओर बढ़ने लगते हैं और फिल्ड में खड़े दोनों अमपायर खड़े-खड़े तमाशा तो नहीं देख सकते थे तो दोनों अमपायर्स बीच में आकर विराट कोली को रोक देते हैं और आपकी जानकरी के लिए बता दे जिस तरह से विराट कोली वार्निंग दे रहे थे जोनी बेस्ट्रो को की हाथों से इंग्लिश विलो के बैट उठा कर पेल दिये जाएंगे और शैद से बैट का ग्रिप निकालके मोई मोई भी हो जाता मिया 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 भाई अपन को बोलते मिया भाई चलियो बढ़ते हैं नमबर वन के ओर मिया भाई वर्शिस इंग्लेंड राफ्ट सिराज नम्हिट ांश में मी मिया भाई वर्षिस अपन को बोलते मिया भाई जोस्तों यह लड़ाई मोहमद सिराज किये भारूत रही इंगलेंड के बीच में खिली जा रहा एक test match में मोहमध सीराज हाइस्ट विकेट एकर वने थे तो आई यह दिखाते हैं उनके द्वारा लीग ही तो चलिए फिर इंतुजार किस बात का मैच के दूसरे दिन दूसरी इनिंग में महमद सिराज भारत को पेली विकट दिलवाते हैं और केवल तईस ही रनों पर और तईस रनों पर ही दूसरी विकट भी दिलवा देते हैं बल्लेवाज के चीतरे उड़ा कर कि उनने इस मैच में आठ विकट ली थी और वो भी तब जब भारत को बहुत ही ज़ादा जुरूर थी विकटो की और कोई भी गेंदबाज विकट नहीं ले पा रहा था ऐसे में मिया भाहि भारत को जिताते हैं पताते हैं कैसे सिराज की 25 में ओवर की आखरी गेंद बल्लेवाज के पैड्स पर टकरा जाती है और अमपायर जनाब दे देते हैं आउट लेकिन बल्लेवाज संतुस्त नहीं थे वो रिवी लेते हैं लेकिन मिया भाहि और भाहरतीय टीम सेलिब्रेशन कर रही होती है एक दूसरे से गले मिलरी होती है की भाहि वीकट मिल गई और DRS में देखा जाता है की कहीं बल्ले पर एज तो नहीं लगी और जनाब एज तो कहीं पर भी नहीं लगती बल्ले पर और विकट से जूरू अमपायर कॉल हो जाती है और अमपायर का डेसेजन होता है आउट और फिर बल्ले भाई चल देते है पवेलियन के और और मोहमद सिराज को मिल जाती है चौती विकेट और अभी की जंग है फौर्थ ही निंकी और जिसमें मोहमद सिराज अपना खाता खोलते हैं बैट्समन के बल्ले पर एज लगाकर और ये कैच सीधा विराट दादे के हाथों में जाती है और उससे अगले ही ओवर में एक और बल्ले बाज के बैट पर एज लगवाकर मिया भाई विकेट निकाल लेते हैं और ये विकेट पर विराट भाई तो पूरही उतावले हो जाते हैं विकेट मिलने की खुशी में और ये ही नहीं इसी ओवर में मोहमद सिराज बल्ले बाज को शांदार ही क्लीन बोल्ड कर देते हैं और विकेट उखाड कर अपने आथों में पकड़ लेते हैं और तो और विराट तो पूरा चिला चिला सेलीब्रेशन कर रहे होते हैं तो दोस्तों विडियो अच्छी लग गये तो विडियो को जुरूर से लाइक करना और हमारे चनल को सब्सक्राइब कर बेल आकिन कॉल पर जूर से कर देना विडियो को यहां तक देखने के लिए दिल से देने बाद